ईद बिल्कुल नज़दीक है, इसलिए मैं आपके साथ शेयर करूंगी एक और मिठाई की रेसिपी, काजू कतली। कुछ लोग इसे काजू बर्फ़ी भी कहते हैं। इसके लिए जो इंग्रेडिएंट्स चाहिए होंगे वो नोट कर लीजिए। Cashew nuts four cups, sugar two cups, milk powder four tablespoon, milk four tablespoon, desi ghee four tablespoon, saffron one pinch, cardamom powder half teaspoon और वाटर टू कप्स। अब सबसे पहले कैशू नट्स को आपको ग्राइंड करना है और इतना ग्राइंड करना है कि एक पाउडर की शक्ल इख्तियार कर ले। अब एक पैन लीजिए और बिल्कुल लो फ्लेम पे इसको गर्म कीजिए और इसमें शामिल करना है टू कप्स ऑफ शुगर और टू कप ऑफ वाटर। आपको शुगर को अच्छे से डिज़ोल्व करने तक कुक करना है और उस वक्त तक कुक करना है जब एक तार की चाशनी तैयार हो जाए। एक बाउल में लीजिए फोर टेबल स्पून गर्म दूध और इसमें शामिल कीजिए हाफ पिंच सैफरॉन और अच्छे से मिक्स कर लीजिए। जब आप देखें कि आपकी चाशनी तैयार हो गई है तो ग्राइंड किए हुए कैशू नट्स को शामिल कीजिए। अच्छे से मिक्स करना है। और इसमें शामिल करना है फोर टेबलस्पून मिल्क पाउडर और हाफ टी स्पून इलायची पाउडर। अच्छे से मिक्स कीजिए और दो से तीन मिनट तक इसको कुक कीजिए और चमचा भी साथ साथ चलाते रहना है। फिर इसमें शामिल करना है फोर टेबलस्पून देसी घी। आपको इसको बिल्कुल लो फ्लेम पे चमचा चलाते हुए पकाते रहना है। और फिर इसमें शामिल कीजिए सेफ्रॉन मिला हुआ दूध।
मिक्सचर को गाढ़ा होने तक कुक करना है। और जब आप देखें कि आपका मिक्सचर जो है वो डो की फॉर्म इख्तियार कर गया है तो इसका मतलब है कि आपका मिक्सचर बिल्कुल रेडी है। आप एक ट्रे में बेकिंग पेपर को बिछाइए और तैयार किए हुए मिक्सचर को अच्छे से फैलाना है। रोलिंग पिन की मदद से इसको बिल्कुल फ्लैट कर लीजिए। जिस भी शेप में चाहे आप इसे कट कर सकते हैं। आपकी Kaju Katli या काजू बर्फ़ी बिल्कुल तैयार है। इस ईद पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मेरी वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।